Hi guys, welcome you all to my channel. Today we'll discuss about court marriage. तो चलिए जानते हैं आज कोर्ट मैरिज क्या होता है, कैसे करते हैं, इसमें कितना टाइम लगता है और कितने पैसे लगते हैं, कितना पैसा स्पेंड करना पड़ता है। तो कोर्ट मैरिज के लिए लॉ जो है पूरे India में सेम है, चाहे आप जम्मू कश्मीर में जाए या कन्याकुमारी में, गुजरात से लेके वेस्ट बंगाल तक, पूरे India में सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, procedure में कोई चेंजेस नहीं है, लॉ में कोई चेंज नहीं है। Court marriages basically special marriage act 1954 के अंडर में गवर्न होता है और ये सबके ऊपर एप्लीकेबल है, चाहे आप हिंदू हो, मुस्लिम हो या आपका कोई भी रिलीजन हो या फिर आप क्रिश्चियन हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इवन अगर आप किसी फॉरेनर से भी शादी करना चाहते हैं जो India का रेसिडेंट नहीं है, अगर आप उससे शादी करना चाहते हैं तो special marriage act के अंडर में ही आपकी शादी होगी। आपका रिलीजन डिफरेंट होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपके पेरेंट्स अग्री हैं नहीं हैं, आपके गार्जियंस अग्री करते हैं नहीं करते, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। रिलीजन सेम हो डिफरेंट हो तो भी आप इस एक्ट के अंडर में शादी कर सकते हैं, कोर्ट मैरिज कर सकते हैं। ये एक्ट आपको बहुत हेल्प करेगा। 1954 से लेके आज तक जो भी कोर्ट मैरिजेस हुए हैं, special marriage act 1954 के अंडर में ही हुआ है और आगे भी होता रहेगा। तो चलिए जानते हैं अब कंडीशन क्या है कोर्ट मैरिज करने के लिए। दोनों पार्टी अग्री करने चाहिए शादी के लिए और उनका कोई पहले से शादी नहीं होना चाहिए, मतलब वो अनमैरिड होने चाहिए। किसी का भी अगर पहले शादी हुआ है तो पह, उसके पहले जिससे भी शादी हुआ है उससे डिवोर्स होना चाहिए और डिवोर्स डिक्री होना चाहिए आपके पास, न कि आपने सिर्फ बोल दिया मेरा डिवोर्स हो गया तो ऐसे नहीं होता है। आपको एक वैलिड डिक्री, कोर्ट का जजमेंट आपके साइड में होना चाहिए कि आपका ऑलरेडी डिवोर्स हो चुका है, या फिर अगर आपने शादी किया है तो आपका पहले जो भी हस्बैंड या वाइफ रह चुका है वो इस दुनिया में नहीं हो, इसी कंडीशन पे आप कोर्ट मैरिज कर सकते हैं अंडर special marriage act. अगर आप चाहते हैं कि मैं दूसरी शादी करूं तो ये पॉसिबल नहीं है, special marriage act इसका बिल्कुल भी परमिशन नहीं देता। कोर्ट मैरिज करने के लिए दोनों पार्टीज़ का वैलिड कंसेंट होना चाहिए और वैलिड कंसेंट होने के लिए एज ब्राइड का एटलीस्ट 18 इयर्स होना चाहिए और ग्रूम का 21 इयर्स। दोनों पार्टीज़ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में नहीं आने चाहिए। प्रोहिबिटेड रिलेशन मतलब दोनों पार्टीज़ ब्रदर सिस्टर नहीं होने चाहिए, कज़न नहीं होनी चाहिए, या फिर जो भी लॉ के अकॉर्डिंग प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में आता है वो नहीं होने चाहिए। तो ब्राइड और ग्रूम को कोर्ट मैरिज करने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या लेना चाहिए ये जानते हैं। ब्राइड और ग्रूम को notice of intended marriage submit करना पड़ता है रजिस्ट्रार ऑफ the marriage में। एक आपके डिस्ट्रिक्ट में रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज होता है, उनके पास जाके आपको इंटेंडेड मैरिज का एक नोटिस सबमिट करना होता है। Then जो रजिस्ट्रार है वो एक नोटिस पेस्ट करता है अपने नोटिस बोर्ड पे अपने ऑफिस में।
जो कि थर्टी डेज़ तक वेट करता है। अगर थर्टी डेज़ के बाद उसके पास कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं आता है तो उसके आगे का प्रोसेस करता है। डोंट वरी, ये नोटिस आपके घर पे नहीं जाएगा, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि पार्टीज़ अपने फैमिली मेम्बर्स या अपने गार्डियंस के अगेंस्ट, विल के अगेंस्ट शादी करते हैं, तो ऐसे में क्या होता है कि उनको प्रॉब्लम हो सकता है। इसके लिए ये घर पे नोटिस नहीं जाता, वो just registrar, marriage of registrar का जो ऑफिस है उसके नोटिस बोर्ड पे पेस्ट किया जाता है कि कोई ऑब्जेक्शन अगर किसी को हो तो वो आके कर सके, किसी के पास अगर वैलिड ऑब्जेक्शन हो तो, न कि कोई भी पार्टी के अगेंस्ट है, वो उनके Marriage के अगेंस्ट है, तो ये वैलिड ऑब्जेक्शन में नहीं आता। और अगर within thirty days registrar of marriage के पास कोई ऑब्जेक्शन नहीं आता तो रजिस्ट्रार ऑफ Marriage आपको एक सर्टिफिकेट इशू करता है, बट उसके पहले आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म सबमिट करना होता है रजिस्ट्रार ऑफिस में। आपको Marriage ऑफ रजिस्ट्रार के सामने डिक्लेरेशन फॉर्म पे साइन करना होता है। देन Marriage ऑफ रजिस्ट्रार आपको एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है, that is marriage certificate. It means आपका शादी विद इन थर्टी डेज में हो, हो जाता है, कम से कम आपको थर्टी डेज लगते हैं और maximum it can go up to ninety days, मतलब थ्री मंथ्स का टाइम आपको लग सकता है अगर कोई ऑब्जेक्शन हुआ या फिर कोई Legal हर्डल है तो। तो पर्सनली आई फील कि court marriages are better because इसमें आप बहुत सारे पैसे और टाइम भी सेव करते हैं, बिकॉज India में लोग लाखों करोड़ों रुपए खर्च करते हैं एक शादी पे, बट कोर्ट मैरिज में आप just three hundred to five hundred rupees you need to spend, या फिर अगर आप किसी एडवोकेट को भी हायर करते हैं तो they will charge maximum ten to fifteen thousand rupees इसमें। और द बेस्ट पार्ट इज़ आपको एक Marriage सर्टिफिकेट में मिल जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो कोर्ट मैरिज से रिलेटेड। अगर आपको कोर्ट मैरिज से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थैंक यू, और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.